पिछले कई महीनों से लगाता ट्रेनों के रद और लेट होने का सिलसला चलता रहा है यात्रियों को स्टेशन में चार से पाच घंटे इंतिजार करना पड़ता है इतना गर्मी में यात्रियों के परशानी जानने के लिए कॉंग्रिस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैच आज रेलवे स्टेशन पहुँचे जहां उन्होंने रेल यात्रियों से मुलकात की जोरान उन्होंने कहा कि जो रेल नहीं चला पाए विदेश को दस साल तक कैसे चलाए है उसका अनुमान लगाया जा सकता है यह देख रहे हैं आप रेलवे स्टेशन के हम लोग नजदी के और रेलवे स्टेशन में है जो रेल नहीं चला पाए वो दस साल तक कैसे सरकार चलाएंगी कैसे सरकार चला यह सबसे बड़ा सवाल है